राधा स्वामी चरिटेबल अस्पिताल बोटा के कोविट सेंटर में कोरोना के पहले छे मरीजों का सफलता पुर्वक इलाज कर चुके चिकित्सकों और नर्सों का हमिरपुर के डॉक्टर राधा कृष्णन मेडिकल कॉलेज पहुचने पर पुष्प वर्षा कर स्वागत कि राधा स्वामी चरिटेबल अस्पिताल बोटा के कोविट सेंटर में कोरोना के प्रथम छे मरीजों का सफलता पूर्वक इलाज कर चुके चिकित्सक होम कॉरेंटीन के बाद वापेस अपने कामकाज पर लोटे हैं मेडिकल कॉलेज के स्टाफ द्वारा पुष्प वर्षा के साथ इनका स्वागत किया गया स्टाफ के सभी लोगों के लिए ये एक नया अनुभाव तो था ही बलकि एक बड़ी चुनौती भी थी कॉरोना से लड़ाई लड़ चुके मेडिकल टीम का नेत्रतों कर रहे नेत्र रोग विशेशगे डॉक्टर संजीव कृष्ण ने बताया कि बिल्कुल शॉर्ट नोटिस पर उन्हें तयार किया गया जो अपने आप में चुनौती पूर्ण था लेकिन मेडिकल के अन्ने स्टाफ द्वारा उनका होसला बढ़ाया गया उन्हें कहा कि जहां पर उनके ठहरने का प्रबंध किया गया था वहां पर लोगों का उन्हें सहयोग मिला है जो एक शॉर्ट नोटिस पर जो हम लोगों को इस यूद को लड़ने के लिए करोना की यूद को लड़ने के लिए हमें बोटा बेजा गया तो हमारी पूरी टीम ने पूरी हिम्मत के साथ काम लिया हालांके शुरू में थोड़ा डर भी था हमें सब्सक्राइब है की अधिय 쪽व का घुम हूं नहीं सबस्ताइब गश्याप और एंही निए इस ऐसे की रहिए मोटम सब्सक्राइबätze अपनी चार महीने की बेटी से दूर रहे, डॉक्टर सुदेश ने कहा कि वे वीडियो कॉल के माध्यम से अपनी बेटी को देखते थे, अभी घर भी जाकर आए, लेकिन वे अपनी बेटी को गोद मैं नहीं उठा सके, उन्हें कहा कि पहले ड्यूटी है और बाद में परिवा कि खैर अभी मुझे मौका मिला हो, मैं जब मैं था तो मैं घर गया हूं, तो चलो मैं उसको दूर से देख पाया हूं, बट फिर भी एक मन में रह गई यह बात कि मैं उसको खुद अपने बाजू में, हाथों में उठाऊँगा, तो मुझे उमीद है कि मतलब जैसे ही मुझ सदस्यरही स्टाफ नर्स आरती ने बताया कि उन्हें मरीजों की तरफ से भी पूरा सहयोग मिला है और एक टीम के रूप में सभी ने काम किया। उन्हें कहा कि उन्हें खुशी है कि वे इस टीम का सदस्यरही है और एक अनोखा अनुभव भी था। पहले तो मैं सब का थेंक यू बोलने चाहती हूँ प्रसाशन और जो हमारा एडमिस्टेटिव उन्होंने बहुत सहयोग दिया हमारा और हमारा एक्सपीरिंस बहुत अच्छा रहा जो हमारा टीम वर्ग था वो बहुत अच्छा है और उसकी वज़े से जो पेशन थे उन्हों सिटी चैनल हमिरपूर